हेलो गाइस तो स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल टीच बॉक्स में तो आज हम आपको बताने जारे कैसे आप किसी भी पेज या डॉक्योमेंट को स्कैनर की तरह स्कैन कर सकते हैं वो भी अपने एंड्रोइट फोन से तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना है प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको सर्च बॉक्स में कैम स्कैनर टाइप करना है और आपको यह पहला वाला एप डाउनलोड कर लेना है मैंने इसे पहले से ही डाउनलोड कर रखा है तो मैं इसे ओपन करूंगा तो चलिए इसे ओपन करते हैं एप स्टार्ट हो जाने के बाद आपको इस तरह का एक इंटरफेस दिखेगा तो आपको केमरा वाले आइकॉन पे क्लिक करना है और जिस भी डॉक्यूमेंट या पेस को आपको इसकेन करना है उसका फ्लेश लाइट ओन करके एक फोटो ले लिजे तो चलिए इसका फोटो ले लेते हैं यह हमने इसका फोटो ले लिया है अब इससे क्रोप करते हैं मैं इसका साइज सेट कर देता हूं साइज सेट कर लेने के बाद आपको नीचे टिक बने वाले ओप्सन को क्लिक करना है और यह इसका कर देगा अब यह लोड ले रहा है और थोड़ा सा वेट कर लेना है अब यह लोडिंग खतम हो चुका है तो चलिए अब इससे यहाँ पर से क्लिक करके कर लेते हैं तो देख सकते हैं यह सेब हो चुका है तो चलिए अब इससे ओपन करके इसकी quality देख लेते हैं तो अब इससे जूम करते हैं जूम करने के लिए आप देख सकते हैं कि इसके quality कापforme अच्छी है लेटर्स बिल्कुल भी नहीं फट रहा है और सारे वाट्स हमें अच्छे से दिखाई पड़ रहा है तो चलिए अब इसे सेर करके देखते हैं तो सेर करने के लिए आप उपर वाले सेर अप्शन पर क्लिक करेंगे आप इसे पीडियाप और इमेज में सेर कर सकते हैं मैं इसे पीडियाप में सेर करूँगा तो चलिए पीडियाप को क्लिक कर दीजिए फिर आप चाहिए तो किसी में भी सेर कर सकते हैं मैं इसे अभी फिलाल वाट्स अब में सेर कर रहा हूं तो मैंने अपने एक फ्रेंट को यह डोक्यूमेंट भेज दिया है तो चलिए अब इससे खोल के देख लेते हैं कि आखिर यह सक यह कैसा क्वाइल्टी दे रहा है तो जैसा कि आप लोड होने के बाद देख सकते हैं कि यह कितना बहतरीन और कितना अच्छा क्वाइल्टी दे रहा है कि जैसे एकदम बहुत महेंगे वाले स्केनर से इसे स्केन किया गया हो थैंक्यू सो मच गाइस वीडियो को पूरा देखने के लिए अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड लाइक जरूर कीजिएगा और आपका जो भी सदेशन या कोस्चन हो आप कमेंट कर सकते हैं